जैसे कि हम इसको solve कर रहे थे तो इसको solve करते हुए हमारे पास क्या हो जाएगा जैसे हम solve कर रहे थे 1 by यहां तक पहुच गए थे हम minus 1 by 2 cos m plus n x divided by m plus n plus cos m minus n x divided by m minus n minus pi से pi limit है तो अब हम इन limits को put कर देंगे तो क्या हो जाएगा minus 1 by 2 1 by m plus n को हमने common ले लिया cos m plus n into pi minus cos m plus n minus pi क्या होता है कि upper limit minus lower limit इसी तरह से हमारे पास values होती है ऐसे ही क्या बन जाएगा plus 1 by m minus n into cos m minus n pi plus cos m minus n into minus pi उसको भी bracket को बंद कर दिया अब हमारे पास cos के case में क्या होता है cos minus theta किसके equal होता है cos theta के equal होता है तो क्या हो जाएगा that means जो minus pi था या हम बोलें कि negative sign को cos neutralize कर देता है ठीक है तो क्या हो जाएगा जो cos minus pi है वो cos pi बन जाएगा तो ये बन गया उपर cos m plus n pi minus cos m plus n into pi नीचे क्या बन गया plus में क्या बन गया 1 by m minus n cos m minus n pi plus cos m minus n into minus pi क्या उसको भी cos ने क्या कर दिया neutralize कर दिया बलकि यहां पर यहां लिखने में इसमें थोड़ी सी गड़बड हो रखी है ये जो plus cos m minus into minus pi था ना वो बीच में minus का sign है क्योंकि जब आप उपर limit minus lower limit होता है तो वो minus का sign आएगा वहां पे तो इसका मतलब क्या हो गया minus pi और pi दोनो pi बन गए तो वो क्या cos m plus n pi minus cos m plus n pi से वो कट जाएगा और यहां भी क्या हो जाएगा cos m minus n pi minus cos m minus pi से वो कट जाएगा तो that means आपके पास क्या हो जाएगी value किसके equalा जाएगी ये 0 के equalा जाएगी तो हमारे पास यहां से हमने प्रूब कर दिया कि minus pi से pi sin mx into cos nx dx किसके equalा गया 0 के equal आ गया ऐसे ही हमारे पास second identity है sin mx into sin nx dx किसके equal आ गया πाई into del mn del mn क्या होता है आपके पास chronical delta function इसको हम बोलते है मतलब m is equal to n के लिए तो इसकी value 1 होती है और otherwise इसकी value क्या होती है 0 होती है तो इसका भी proof हम देख लेते हैं कि जब हम sin mx into sin nx dx को expand करेंगे तो sin a cos b किसके equal होता है cos a minus b minus cos a plus b तो उसको ऐसे ही हमने expand कर दिया यह हो गया cos a आपके पास क्या है mx b क्या है nx तो यह क्या बन जाएगा cos m minus n into x minus cos m plus n into x ठीक है अब उसको integrate करेंगे तो बन जाएगा cos का integration sin होता है sin m minus n x divided by m minus n minus sin m plus n divided by m plus n into x minus pi से pi है क्या होगी limit होगी जब हम इस limit को put करेंगे pi को put करेंगे तो sin pi हमेशा क्या होता है आपके पास है sin pi की value कितनी होती है 0 होती है sin n pi आपके पास क्या होगा हमेशा 0 होगा sin 0 की value भी 0 होग साइन पाई की भी जीरो होगी, साइन टू पाई की वैल्यू भी क्या होगी, जीरो होगी, तो इसका मतलब यहां से क्या हो जाएगा, आपके पास यह वैल्यू किसके एक्वल आ जाएगी, जीरो आ जाएगी, for M not equal to N, लेकिन जब आपके पास M is equal to N होगा, इसी फॉर्मूले में, जो first में M x into sin N x dx में M, अगर N के बराबर हो जाएगा, तो यह क्या बन जाएगा, sin N x into sin N x into dx, इसका मतलब क्या हो जाएगा, आपके पास sin square M, M की जगे N put कर लो, या N की जगे N put कर लो, तो यह बन जाएगा, आपके पास minus pi से pi sin square M x into dx, और sin square theta को हम कैसे निख सकते हैं, 1 minus cos 2 theta, ठीक है, यह आपके पास identity trigonometry में, हम direct use करते हैं, तो आपके पास क्या हो जाएगा, sin square M x dx किसके equal हो जाएगा, 1 by 2 minus pi से pi 1 minus cos 2 M x into dx, और अब इसको जब हम integrate करेंगे, तो यह आपके पास हो जाएगा, 1 by 2 x minus sin 2 M x divided by 2 M, cos का integration क्या हो गया, sin हो गया, cos का integration sin divided by 2 M, और जब इस values को put करेंगे, तो 1 by 2 x की जगे क्या हो जाएगा, pi plus sin x की जगे, जब pi put करेंगे, तो आपके पास क्या हो जाएगी, यह value sin 2 M, pi किसके equal होगा, sin pi 0 के equal होता है, ठीक है, तो आपके पास बन जाएगा, pi plus pi minus, जो sin की term थी, उसके करण क्या हो गया, क्योंकि sin pi 0 के equal होता है, तो जगे तो जगे तो आपके पास क्या बन गया, 1 by 2, pi plus pi minus 0 is equal to क्या हो जाएगा, 1 by 2 into 2 pi, और यह बन जाएगा, 2 से 2 cancel out, pi बच गया आपके पास, तो आपके पास, sin, यह minus pi से pi, sin M, x, sin N, x, dx की value किसके equal आगी, अगर M is equal to N है, तो वो आगी value pi के equal, और अगर M is equal to N नहीं है, तो वो value आगी 0 के equal, तो यह हो गया, आपके पास pi del MN, where M is not equal to 0, तो यह हमने prove कर दिया, इस तरह से, ऐसे ही अगर हमारे पास, तीसरी identity है, कि minus pi से pi हमारे पास क्या है, अगर minus से pi से pi, आपके पास limits है, तो आपके पास क्या हो जाएगा, cos Mx, cos Nx, dx किसके equal हो जाएगा, pi del MN के equal हो जाएगा, तो वैसे हम इसको expand करेंगे, cos A, cos B, किसके equal होता है, cos A minus B, plus cos A plus B into dx, अब उसको फिर से हमने integrate कर दिया, तो cos का integration sign हो गया, sign M minus N, x by M minus N, plus sign M plus N, divided by M plus N, और जब इसमें pi की value put करेंगे, तो sign pi क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, तो for M not equal to N, तो ये value 0 आ गई, जब M is equal to N होगा आपके पास, तो M is equal to N के case में, आपके पास क्या हो जाएगा, cos बन गया, आपके पास cos square Mx into dx, और cos square Mx, cos square theta किसके equal होता है, 1 plus cos 2 theta के, तो हमने cos square Mx dx को किसके equal लिख दिया, 1 plus cos 2 Mx into dx के equal लिख दिया, और ये चीज किसके equal आ जाएगी, 1 by 2x plus sin 2 Mx से by divided by 2 M, और जब आप minus pi से pi पूट करोगे, तो sin pi तो आपके पास 0 हो जाएगा, बचेगा क्या pi minus minus pi, तो वो बन जाएगा, आपके पास 2 pi और 2 से 2 cancel out बच गया, आपके पास pi, तो जो pi आपके पास बच गया, तो finally जो value आई, minus pi से pi cos mx cos nx dx के आई, pi into del mn, मतलब del mn की value 0 होगी, जब m not equal to n होगा, और जब m is equal to n हो जाएगा, तो del mn की value हो जाएगी 1, तो जब इस integral की value कितनी आजाएगी, जब m is equal to n होगा, तो इसकी value आजाएगी pi के equal, और इस integral cos mx cos nx dx, minus pi से pi limits के बीच में, इसकी value हो जाएगी 0, 4, m not equal to n, ठीक है, तो ये तीन identities अब हम लोग ने देख ली, अब इन identities जहाँ भी हमें use करनी होंगी, हम क्या करेंगे, direct use करेंगे, तो अब उसके पास हम क्या निकरेंगे, a note की value निकालते हैं, an की value निकालते हैं, और bn की value निकालते हैं, तो यहाँ पर इसने calculation करके नहीं दिखा रखी, तो इसमें हम यहाँ पर देखते हैं, थोड़ा सा इसको expand करके मैंने लिखा है, कि सबसे पहले तो हम निकालते हैं, कि a note की value निकालने के लिए हमारे पास, fx को हम किसके equal लिख चुके हैं, fx is equal to a note plus summation n is equal to 1 से infinity, an cos nx plus bn sin nx, ठीक, इसको माल लेते हैं हम equation number a, अब हम क्या करते हैं, इस equation fx को integrate कर देते हैं, minus pi से pi interval के बीच में, ठीक है, तो इसको जब हम minus pi से pi के interval के बीच में, इस equation को हम dx से corresponding integrate करते हैं, तो हमें क्या मिलेगा, minus pi से pi fx dx is equal to a note minus pi से pi dx, plus summation n is equal to 1 से infinity minus pi से pi, an cos nx dx plus minus pi से pi bn sin nx dx, तो यह हमारे पास किसके equal हो जाएगा, अब a note हमारा भार निकल गया, constant है, अंदर dx का integration का मतलब क्या होगा, x और limit minus pi से pi, plus summation n is equal to 1 से infinity, an बाहर निकल गया, an एक constant है, integration हुआ किसका, cos nx dx का, cos का integration आपके पास क्या होता है, sin sin nx divided by n, limit minus pi से pi, plus ऐसे ही, minus आपके पास क्या आगया, sin nx dx का integration, sin का integration, minus cos x, minus sin को हमने bn के साथ लेग लिया, minus bn, cos nx divided by n minus pi से pi, अब इस limits को put करेंगे, तो यह क्या बन जाएगा, is equal to a note minus pi, minus pi, minus minus plus हो गया, तो यह बन जाएगा, 2 a note pi, और इसका क्या बना, sin n pi minus sin n minus pi, अब sin n pi की value, हमें n अगर आपके पास एक इंटीजर है, तो n pi की value हमेशा क्या होगी, 0 होगी, sin pi की भी 0, sin 2 pi की भी 0, sin 3 pi की भी 0, तो यह सारी इस values क्या होगी, आपके पास 0 होगी, अब वो sin n minus pi था, तो वो minus sin बाहर निकल जाएगा, वो भी sin n pi बच जाएगा, cos theta किसके एक वोल होता है, cos minus theta के एक वोल होता है, मतलब minus sin को cos क्या कर देता है, कतम कर देता है, तो यह बन जाएगा, cos n pi minus cos n pi बन जाएगा, cos n pi minus cos n pi 0 के एक वोल हो जाएगा, तो इसका मतलब यह आगी value, 2 a note pi प्लस summation, n1 से infinity, a n by n into 0, minus b n by n into 0, 0 multiply with something is equal to 0, तो यह 0 बन क्या बजा क्या, 2 pi a note, अब यहाँ से a note की value किसके एक वोल हो जाएगी, 1 by 2 pi minus pi से pi, f x into dx, तो यहाँ से क्या निकल के आया, अगर आपका कोई भी function है, periodic function है, और उसका period minus pi से pi के बीच में जा रहा है, तो आप उस function को कैसे expand कर सकते हो, उस case में a note की value किसके equal होगी, a note की value आएगी, 1 by 2 pi minus pi से pi, f x into dx के equal आजाएगी, ठीक है, तो इस तरह से आपको कोई भी function दे दिया, उस function के case में a note की value इस तरह से निकल जाएगी, अब देखते हैं कि हम, a n को कैसे निकालते हैं, तो a n को निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अब फिर से क्या कर देते हैं, जो equation a थी उसको पहले तो multiply करते हैं, cos mx के साथ और फिर से integrate कर देते हैं दोनों side, तो left hand side तो क्या बन जाएगी, minus pi से pi f x into cos mx dx, और right hand side बन जाएगी, आपकी a note into minus pi से pi cos mx dx, plus summation n is equal to 1 से infinity, minus pi से pi an into cos nx तो पहले ही था, उसके साथ आपने cos mx को multiply कर दिया, और dx plus minus pi से pi bn into sin mx into cos mx into dx, अब इसमें आपके पास जो cos mx into dx है, वो तो zero के equal हो जाएगा, क्योंगे हम पहले भी प्रूव कर चुके हैं ये, जो पहले हमने a note निकाला था, तो वहाँ भी हमारे पास क्या था, minus pi से pi cos nx dx था, तो हमने देख लिया था, कि जब cos nx dx को हम minus pi से pi integrate करते हैं, तो उसकी value क्या आती है, zero, तो a note के साथ में जो ये multiply integration है, ये zero के equal हो जाएगा, तो पहली टर्म तो खतम हो गई, plus जो हमारे पास अब दूसरा बचा, summation n is equal to 1 से infinity minus pi से pi, a n cos mx into cos nx dx, तो हमने जो identity हमारे पास थी, identity number 3, जो हमने identity number 3 ये देखा था, कि cos mx into cos nx dx किस के equal होगा, pi के equal होगा, pi into del mn के equal होगा, मतलब इसकी value pi के equal होगी, for m is equal to n, और इसकी value zero के equal होगी, for m note equal to n, ठीक है, तो यहां से हमारे पास क्या आजाएगा, cos एसकी value किसके equal आजाएगी, pi के equal आजाएगी, for m is equal to n, जब m is equal to n होगा, तो उस case में इसकी value होगाईगी, pi के otherwise, wise इसकी value किसके equal आजाएगी 0 के equal आजाएगी मतलब total इसकी value किसके equal आएगी πाई के equal ही आएगी क्योंकि हमारे पास तो summation है न n की value जा रहे है यह 1 से infinity के लिए ठीक है तो एक case ऐसा भी आएगा जब m की m जो आपका basically n है उस n की value m के equal होगी तो जब m की value n के equal हो जाएगी तो उस case में तो आपके पास बन जाएगा πाई इस integral की value और जब और सारे cases में जब m की value n के equal नहीं है उन सारे cases में आपकी इस integral की value बनेगी 0 तो finally अगर यह summation है सभी का तो इस integral की value कितनी आ जाएगी πाई के equal आ जाएगी और उसके बाद है plus से minus πाई से πाई bn sin mx into cos mx dx से तो आपके पास इस integral की value किसके equal हो जाएगी हमने देखा था identity जो आपके पास one है यह identity one आपके पास क्या बोलती है कि sin mx into cos nx dx 0 के equal होगा तो यह value किसके equal आगे 0 की तो यह basically आपके पास sin यहाँ में न गलती से sin mx into cos mx dx है यह sin nx into cos mx dx पढ़ना आप इसको sin m की जगह यहाँ पढ़ना इसको n sin nx into cos mx into dx आगे correct भी कर रखा इसको ठीक है तो यह हो जाएगा आपके पास जो पहला integral था उसकी value 0 आगई दूसरे integral की value आगी pi an into pi तीसरे की value आगी 0 तो यहाँ से बन जाएगा आपके पास an किसके equal आजाएगा one by pi minus pi से pi fx into cos mx dx तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं जब four year theorem लगाएंगे तो an की value आपके पास किसके equal आएगी इस चीज़ के equal आएगी आपको an की value निकालने है तो आप क्या करोगे fx को cos mx dx के साथ integrate कर दोगे इन limits minus pi से pi तो आपके पास an की value आजाएगे ऐसी bn की value निकालने के लिए हम क्या करेंगे जो हमारे पास यह equation number a है उपर इस equation number a को sin mx के साथ multiply करके और integrate कर देंगे तो left hand side का बनगी minus pi से pi fx sin mx into dx और right hand side आपके पास बनगी a note minus pi से pi sin mx into dx is equal to zero ठीक है तो यह plus में हो जाएगा यहां से हो गया minus pi से pi an cos nx sin mx dx और यह बन जाएगा bn sin nx sin mx dx तो यहां से identity number जो हम two है उसको use करेंगे sin nx sin mx into dx इसकी value तो कितनी हो जाएगी pi del m कि जब m और n बराबर है तो इसकी value pi हो और जब m और n बराबर ना हो तो इसकी value zero हो तो n की value one से infinity तक जा रही है मतलब एक point ऐसा भी आएगा जब m n की value किसके equal होगी one से लेकर और infinity तक इसकी value vary कर रही है कुछ भी value हो सकती है तो एक point ऐसा भी आएगा जब n की value क्या आएगी m आजाएगी तो उस time पे तो इस integral की value हो जाएगी pi और otherwise इस integral की value हो जाएगी zero तो इस summation के case में इस integral की value आजाएगी कितनी pi और cos nx sin mx dx की value हो जाएगी zero using identity number one जो यह identity number one हमने निकाली यहाँ पर यह वाली जो sin mx cos nx dx is equal to one by two ठीक है तो यहाँ से क्या हो जाएगी इसकी value हो जाएगी zero तो यह आपके पास आ गया minus pi से pi fx sin mx dx 0 plus 0 plus bn into pi तो bn यहाँ से किसके equal हो जाएगा one by pi minus pi to pi fx sin mx into dx तो यहाँ से हम इस तरह से क्या कर सकते हैं coefficients को निकाल सकते हैं n की value को भी bn की value को भी और a note की value की भी जब एक बार हमारे पास a n bn और a note निकल गए तो हमें क्या करना उनकी values को put करना है और put करते ही हमारे पार जो function fx था complex periodic function fx उस complex periodic function fx को हम in terms of sine and cosine function क्या कर सकते हैं expand कर सकते हैं ठीक इससे आगे का next class में discuss करेंगे ठीक कभी थाइए